हलो एवरीपान इस वीडियो में हम इपर्टेंट चीज डिस्क्राइब करेंगे हेडनेक कैंसर परटेनिंग जो रिकंस्ट्रक्शन करने के बाद आपको किस एक्सरसाइस की जरुवत है कितने समय के लिए जरुवत है कप-कप करना चाहिए क्या हमें ये लाइफ टाइम करना मेरा नाब दॉक्टर नामीच चक्रोरती है मैं हेडनेक कैंसर स्पेशलिस्ट हूँ जी हां आपको ये लाइफ टाइम करना चाहिए क्योंकि जर आप चाहते हो आपकी क्वालिटी आफ लाइफ अच्छी हो आपका माउथ ओपनिंग पर्फेक्ट हो आप सॉलिट पूड अच्छे से खा सको तो आपको लाइफ टाइम करना चाहिए क्या स्टेप्स में ये करना चाहिए आपको हम अभी इस वीडियो में बताएंगे बेसिकली ऑपरेशन होने के बाद पेशन्स को पेइन होता है ये पेइन को सबसाइट करने के लिए हम कुछ समय के लिए उनको अनलज्स को यहने पेंट्गिलर देते हैं लेकिन तीन से चार हथे बाद पेशन्स का पेंट्गिलर का reqirement सिगनिफिकेंटले ट्रॉप होजाता है उसके बाद हम पेशन्स का जो अपनी एक्सरसाइज चलू करोा लोग है पेशेंट्स पेइन के कारण मुह खुलते ही नहीं है उनका अधा सेंटीमेटर में नहीं बढ़ता है अब इन पेशेंट्स में हमें जबरदस्ती एक्सरसाइज करके खुलवाना पड़ता है ऐसे तो हम जो आपके पास आइसक्रीम स्टीक्स है उसका पूरा पैकेट लेके राइट साइड का ओप्रेशन हुआ है और लेफ्ट साइड में दात के बीच में फत्रा हो स्टार्टिंग में हो सकता है आधा मिनिट ही लग सकते हो कोई बात नहीं अब आधा मिनिट रख बट दीरे दीरे उसका डिवरेशन बढ़ाओ पाच मिनिट तक लेके जो और दिन म चार बर करो morning, afternoon, evening and late night and what is most important आपको late night वाले exercise definitely करना है क्योंकि maximum patients का complain रहता है सुबहरे उठते है तो हमारा मुई नहीं खुलता है रात तक तो सब अच्छा था क्योंकि रात में आपने exercise नहीं किया सोने से पहले इसलिए सुबह अच्छे से नहीं खुल रहा है तो वो आपक पास एक specific mouth opener है जो PVC से material से बना हुआ है और आप इसे directly order करके मंगा सकते हो I can care से cancer care foundation है जिसका जो mouth opener है it's very good soft उसे आपका दाथ जो हो घसता नहीं है और उसमें चाबी रहता है वो चाबी को धीरे धीरे घुमा के आपको खुलना है और जब आप घुमा के उसे खोलोंगे तो daily one by one screw rotate करना है काफी patients suddenly rotate करने के लिए देखते है suddenly करोंगे तो जो dislocate हो सकता है जो आपका plate लगा हुआ है वो निकल जा सकता है या उसके screw lose हो सकते है तो exercise धीमे धीमे करके आपको बढ़ाना है तो आपका जो mouth opening है it will be a good mouth opening to have good food intake secondly जो भी head neck cancer के patient होते है उनका neck dissection होता है जले का भी surgery चर्बी की गाटे निकाली जाते है तो patients का complain होता है sir हमारे shoulder उठाने में तकलीप होता है गर्दन घुमाने में तकलीप होता है उन patients को advice यह दिया जाता है कि आप surgery के बाद से नेक exercise चलू कर भीचे they are very simple and can be done easily at home without the support of any physiotherapist कैसे करना है आपको right में मुंडी घुमाना है पिर left में घुमाना है up and down do this activity at least 20 to 30 times morning afternoon and evening अब कुछ patients है जिनका shoulder stiffness है वो कैसे दूर किया जा सकते simple exercise you should do 10 times when you are doing it and 100 times in a day आप दोनों हाथ ऐसा straight करो दीरे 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 उपर लेके जो अब दोनों हाथ को पास में लाने का कोशिश को ताकि आप यह ऐसा होंगे उतना अच्छा है और उतना stiffness अपका कम हो जाएंगा और दूसरा exercise है सब जो right side operation हुआ है तो दीवाल के बाजू में खड़े होके आपका यह हाथ उपर लेके जो एकदम उपर जाने के बाद 10 तक गिनो और 10 गिनने के बाद दीरे दीरे नीचे लेके यह दोनों exercises आप आपको 100 times करना है ताकि आपको जो shoulder का stiffness है 0% पर जाएंगा इन 4-5 exercise और बताएंगे tips को आप जर प्रॉपर्ली फॉलो करोंगे आपका mouth opening अच्छा रहेंगा, neck का rotational movements अच्छे रहेंगे, shoulder का stiffness almost kneel रहेंगा हिडने cancer के बारे में आपके मन में कोई भी question होता है तो आप ये screen पे दीए गया number पे whatsapp message कर सकते हो हिडने cancer के बारे में आपको जानकरी चाहिए तो मेरे youtube channel को आप subscribe कर सकते हो, thank you